Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Quebec में सेल टावर्स को आग लगाने का सिलसिला जारी। पुलिस ने दो अफराद को गिरफ्तार कर लिया। कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद पैंसठ हज़ार के करीब जा पहुँची है, जबकि हलाक होने वाले अफराद की मजमूई तादाद चार हज़ार चार सौ आठ हो गई है। मॉन्ट्रियल की शहरी हुकूमत ने कोरोना से मुतासर होने वाले कारोबारों के लिए इमदाद का ऐलान कर दिया। पाँच मिलियन डॉलर्स दिए जाएँगे। क्यूबेक की हुकूमत ने मॉन्ट्रियल में एलिमेंट्री स्कूल, कारोबार और डे केयर सेंटर्स को खोलने की तारीख में मजीद तौसी कर दी। लानौदिया के जंगलाती इलाके में नौ साल बच्ची लापता हो गई। पुलिस की जानिब से कहा गया है, इलाके के माहिर अफसरान इस ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। पॉम्पियो का डब्ल्यू एच ओ की कोशिशों का एतराफ़। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि ट्रंप इंतज़ामिया डब्ल्यू एच ओ के मुख्तलिफ़ मामलात में काम को तस्लीम करती है। मेरे फेस मास्क पहनने का गलत मतलब लिया जाएगा। अमरीकी सदर का कहना है कि इन्हें लगता है कि मास्क पहनने से गलत मतलब लिया जाएगा। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद उनतालीस लाख चौरानवे हज़ार पाँच सौ बत्तीस हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें दो लाख इकहत्तर हज़ार पचानवे हो गई। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि इमरजेंसी वेज सब्सिडी प्रोग्राम में जून तक तौसी की जा रही है।
I can announce today that we will be extending the Canada Emergency Wage Subsidy beyond June to help kickstart our economic reopening and boost jobs.
उनका कहना था कि इसके ज़रिए नई मुलाजमतों में इजाफा, फारिग किए जाने वाले स्टाफ की दोबारा वापसी और कारोबार को दोबारा शुरू करने में मदद मिलेगी जब इस मुश्किल वक्त के बाद मईशत को खोला जाएगा। प्रोग्राम में तौसी का फैसला एक नई रिपोर्ट के बाद किया गया है, जिसमें बताया गया है कि कोरोना वायरस की सूरत हाल के दौरान बड़ी तादाद में Canadian नौकरियों से महरूम हुए हैं।
The emergency response benefit and perhaps going on to the wage subsidy as employers bring people back on and get them back to work uh, as our economy picks up over the coming weeks and months. Uh, that's why we will constantly be adjusting to make sure that Canadians are getting the support they need as we look to carefully and gradually restarting our economy.
Trudeau का कहना था कि एक मुश्किल वक्त है जब बड़ी तादाद में लोगों को माली मदद की ज़रूरत है। वाज़ेह है कि स्टैटिस्टिक्स कनाडा के आदाद शुमार के मुताबिक कनाडा में तीन मिलियन अफराद नौकरियों से महरूम हुए, जबकि लाखों अफराद नॉन एसेंशियल बिजनेस बंद होने की वजह से माली मुश्किलात का सामना कर रहे हैं।
This particular situation, there are heightened concerns uh, about health uh, for a, a large number of people, for everyone, uh, but particularly uh, and even in uh, essential, uh, essential work sectors. Uh, we need to make sure that we are putting in place all the necessary measures so that people can feel confident uh, about their own safety, about uh, having minimized the risks as they get back to work.
Canada के चीफ पब्लिक हेल्थ ऑफिसर का कहना है कि कनाडा में कोरोना की तबाहकारियों में कमी आ रही है, मगर बाज़ मकामात पर इसमें इजाफा भी हो रहा है। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद पैंसठ हज़ार के करीब जा पहुंची है, जबकि हलाक होने वाले अफराद की मजमूई तादाद चार हज़ार चार सौ आठ हो गई है। कनाडा की chief public health officer doctor Theresa का कहना है कि कनाडा में कोरोना की तबाहकारियों में कमी आ रही है, मगर बाज़ मकामात पर उसमें इजाफा भी हो रहा है। उनका मजीद कहना था कि कनाडा भर में कोरोना के दस लाख से ज़ायद टेस्ट मुकम्मल कर लिए गए हैं, ताहम अभी मजीद टेस्टों की ज़रूरत है ताकि दुरुस्त डाटा हासिल किया जा सके। नए डाटा में ये बात भी सामने आई है कि कोरोना वायरस से मरने वालों में बयासी फीसद अफराद लॉन्ग टर्म केयर होम्स में रहते थे। Canadian सूबा क्यूबिक कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है, जहां मुतासर होने वालों की तादाद पैंतीस हज़ार दो सौ अड़तीस तक पहुंच चुकी है और क्यूबिक में हलाकतों की तादाद दो हज़ार छह सौ इकतीस हो गई है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की मजमूई तादाद उन्नीस हज़ार एक सौ इक्कीस है, जबकि हलाकतों की तादाद चौदह सौ सतहत्तर है। कोरोना से मुतासर होने वाले सूबों में अल्बर्टा तीसरे नंबर पर है, जहां उस वक्त तक छह सौ सत्रह अफराद मुतासर हो चुके हैं और वहां अमवात की तादाद एक सौ चौदह है। ब्रिटिश कोलंबिया में दो हज़ार दो सौ अट्ठासी अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं और वहां अमवात की तादाद एक सौ छब्बीस है।
क्यूबिक में सेल टावर्स को आग लगाने का सिलसिला जारी है। ताहम प्रोविजनल पुलिस ने दो मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार कर लिया है, जब मॉन्ट्रियल में छठे और सातवें टावर को आग लगाई गई थी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
क्यूबिक में सेल टावर को आग लगाने का सिलसिला जारी है, ताहम प्रोविंशियल पुलिस ने दो मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। जब मॉन्ट्रियल में छठे और सातवें टावर को आग लगाई गई थी, पच्चीस साल जेसिका क्लास और अट्ठाईस साल जस्टिन फ्लिप को पुलिस ने कस्टडी में लिया था। पुलिस का कहना है कि इन दोनों का ताल्लुक टावर्स में लगाई जाने वाली आग से था, जिसका सिलसिला गुज़िश्ता एक हफ्ते से जारी है। पुलिस ने तहकीकात एस क्यू को सौंप दी है। पुलिस का कहना है कि इस आतिशज़दगी के पीछे वही सोच कारफरमा नजर आती है, जिसके मुताबिक कोरोना वायरस फाइव जी टेक्नोलॉजी को फैलाने का जरिया है। कोरोना वायरस और फाइव जी से मुतालिक पोस्ट सोशल मीडिया पर कई हजार बार शेयर भी की गई हैं।
मॉन्ट्रियल के मेयर वेलरी प्लांट का कहना है कि शहरियों की सेहत की हिफाजत हमारी पहली तरजीह है, जबकि मॉन्ट्रियल के ताजरों की मदद करना भी हमारे लिए नहायत ज़रूरी है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मॉन्ट्रियल की शहरी हुकूमत ने कोरोना वायरस से शदीद मुतासर होने वाले मुकामी ताजरों, सोशल इकोनॉमी बिजनेस, सकाफती कारोबारी इदारों की मदद के लिए पाँच मिलियन डॉलर की ग्रांट का ऐलान किया है, ताकि कोरोना से मुतासर होने वाले कारोबारों को बचाया जा सके।
मॉन्ट्रियल की मेयर वलरी प्रोंत का कहना है कि शहरियों की सेहत की हिफाजत हमारी पहली तरजीह है, जबकि मॉन्ट्रियल के ताजरों की मदद करना भी हमारे लिए निहायत ज़रूरी है। पाँच मिलियन डॉलर में से दो मिलियन ताजरों की मदद के लिए फंड के क़याम के लिए दिए जाएंगे। उन दो मिलियन डॉलर से ताजरों की मदद की जाएगी और उसमें किसी किस्म का कर्जा नहीं होगा।
क्यूबेक के प्रीमियर ने ऐलान किया है कि मॉन्ट्रियल में स्कूलों, डे केयर्स और कारोबार को दोबारा खोलने की तारीख में 25 मई तक तौसी की गई है। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
क्यूबिक की हुकूमत ने मॉन्ट्रियल में एलिमेंट्री स्कूल, कारोबार और डे केयर सेंटर्स खोलने की तारीख में मजीद तौसी कर दी। क्यूबिक के प्रीमियर ने ऐलान किया है कि मॉन्ट्रियल में स्कूलों, डे केयर्स और कारोबारों को दोबारा खोलने की तारीख में 25 मई तक तौसी की गई है। उनका कहना था कि ये फैसला इसलिए किया गया है कि सूरत हाल शहर को दोबारा खोलने के लिए मुनासिब नहीं है। प्रीमियर का मजीद कहना था कि हम पाबंदियों में नरमी से मुतालिक फैसले करते हुए दो चीज़ों पर तवज्जो दे रहे हैं, जिनमें पहली चीज़ कोरोना वायरस के फैलने की शरह है, जबकि दूसरी चीज़ मज़कूरा इलाके के अस्पतालों में बिस्तरों की गुंजाइश है। आज भी हमने उन्हीं दोनों चीज़ों का जायज़ा लिया और हम इस नतीजे पर पहुंचे कि मॉन्ट्रियल में मज़कूरा मामलात हमारी गुंजाइश पर पूरा नहीं उतर रहे।
लानौदिया में जंगलाती इलाके में पुलिस नौ साल बच्ची की गुमशुदगी की तलाश कर रही है। बच्ची की तलाश के लिए पुलिस हेलीकॉप्टर इस्तेमाल कर रही है, जबकि सुराग रसा कुत्तों की भी मदद ली जा रही है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
लानोदिया में जंगलाती इलाके में पुलिस नौ साल बच्ची की गुमशुदगी की तलाश कर रही है। बच्ची की तलाश के लिए पुलिस हेलीकॉप्टर इस्तेमाल कर रही है, जबकि सुराग रसा कुत्तों की भी मदद ली जा रही है। पुलिस की जानिब से बताया गया है कि मॉन्ट्रियल के शुमाल में 120 किलोमीटर दूर सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है। बच्ची उस वक्त लापता हुई थी जब उसे एक कॉटेज के करीब जंगल में खेलता देखा गया, जब उसके रिश्तेदार कॉटेज की तज़ीन आराइश कर रहे थे। पुलिस की जानिब से कहा गया कि इलाके के माहिर अफसरान इस ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से आलमी इदारे सेहत की माली मुआवनत रोकने के ऐलान के बावजूद अमरीकी सेक्रेटरी ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने पोलियो और दीगर बीमारियों के ख़ात्मे के लिए डब्ल्यू एच ओ की कोशिशों का एतराफ़ किया है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से आलमी इदारा सेहत की माली मुआवनत रोकने के ऐलान के बावजूद अमरीकी सेक्रेटरी खारजा माइक पॉम्पियो ने पोलियो और दीगर बीमारियों के खात्मे के लिए डब्ल्यू एच ओ की कोशिशों का एतराफ़ किया है। एक इंटरव्यू में अमरीकी वज़ीर खारजा का कहना था कि ट्रंप इंतज़ामिया डब्ल्यू एच ओ के मुख्तलिफ मामलात में काम को तस्लीम करती है। आलमी इदारे ने कुछ बीमारियों के खिलाफ बहुत अच्छे इकदाम किए। ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या डब्ल्यू एच ओ के कुछ हिस्से अब भी काम के हैं। उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप के डब्ल्यू एच ओ की माली मुआवनत रोकने के ऐलान से पहले ही हेल्थ वर्कर्स खबरदार करते रहे हैं कि कोरोना के बायस दूसरी बीमारियों के खिलाफ जारी कोशिशें मुतासर हो सकती हैं।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अगर वो मास्क पहनेंगे तो इसका मतलब जाएगा कि इनकी तवज्जो अमरीका की मईशत बहाल करने पर नहीं, बल्कि ख़ुद की ज़ाती सेहत पर है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अगर वो मास्क नहीं पहनेंगे तो उनका मतलब जाएगा कि उनकी तवज्जो अमरीका की मईशत बहाल करने पर नहीं, बल्कि खुद की ज़ाती सेहत पर है। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने मुशीरों को बताया कि उन्हें लगता है कि मास्क पहनने से गलत मतलब लिया जाएगा। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक अमरीकी सदर ने अपने करीबी साथियों से ये भी कहा कि उन्हें लगता है कि मास्क पहनने से उनकी शख्सियत बहुत ही बुरी लगेगी। अमरीका के सदर कई बार फेस मास्क की मुखालफत कर चुके हैं। कुछ दिन कबल उन्होंने मास्क बनाने वाली फैक्ट्री का दौरा किया था। इस दौरान भी ट्रंप ने फेस मास्क इस्तेमाल नहीं किया था।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद उनतालीस लाख चौरानवे हज़ार पाँच सौ बत्तीस हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें दो लाख इकहत्तर हज़ार पचानवे हो गई। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद उनतालीस लाख चौरानवे हज़ार पाँच सौ बत्तीस हो चुकी है, जबकि उससे हलाकतें दो लाख इकहत्तर हज़ार पचानवे हो गईं। अमरीका अब तक कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहां न सिर्फ कोरोना मरीज बल्कि उससे हलाकतें भी ताहाल दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक छिहत्तर हज़ार नौ सौ बयालीस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि उससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद बारह लाख बानवे हज़ार आठ सौ उनासी हो चुकी है। स्पेन में कोरोना के अब तक दो लाख छप्पन हज़ार आठ सौ पचपन मुसद्दिका मुतासरीन सामने आए हैं, जबकि इस वबा से अमवात छब्बीस हज़ार सत्तर हो चुकी हैं। इटली में कोरोना वायरस की वबा से मजमूई अमवात उनतीस हज़ार नौ सौ अट्ठावन हो चुकी है, जहां इस वायरस के अब तक कुल केसेस दो लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ अट्ठावन रिपोर्ट हुए हैं। बरतानिया में कोरोना से अमवात की तादाद तीस हज़ार छः सौ पंद्रह हो गई, जबकि कोरोना के केसेस की तादाद दो लाख छः हज़ार सात सौ पंद्रह हो गई। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात एक हज़ार छः सौ पच्चीस हो गई, जबकि इसके मरीजों की तादाद एक लाख सतहत्तर हज़ार एक सौ साठ हो चुकी है। तुर्की में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद तीन हज़ार छः सौ इकतालीस हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख तैंतीस हज़ार सात सौ इक्कीस हो गए। ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों की कुल तादाद छः हज़ार चार सौ छियासी हो गई, जबकि कोरोना वायरस के कुल केसेस एक लाख तीन हज़ार एक सौ पैंतीस हो गए। चीन जहां दुनिया में कोरोना का पहला केस सामने आया था, वहां इस वायरस से कुल हलाकतें चार हज़ार छः सौ तैंतीस हो गई हैं, जबकि कुल कोरोना केसेस बयासी हज़ार आठ सौ छियासी हो गए। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात दो सौ उन्नीस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि उसके मरीजों की तादाद तैंतीस हज़ार सात सौ इकतीस तक जा पहुंची है।
TAG TV के स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
यूट्यूब पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।